शॉली सिंगो सर्जटा, डाले भगवा वेश, कानन कुंडल भस्न दसे, शिवगो रक्षा आदेश, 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 मित्रों आज एक बहुती मज़दार विशय और बहुती जरूरी विशय पर मैं बात करने जा रहा हूं जब हम अगोर की बात करते हैं, जब हम तंद्र की बात करते हैं, तो सबसे पहले लोग पंच मकार पे जाते हैं, क्यों भई वो खाने, पीने और आम जरूरूरतों की बात करते हैं, पंच मकार में भी दो मकारों पे लोग जादा बात करते हैं, मद्दे और मैथुन, आज हम इतना वो मद्यपान करते हैं, कभी आपने शायदी सुना होगा कि कोई अगहुणी मद्यपान के चलते मारा गया। शराब तांतकों और खुरीयों नहीं पहुंचाते है। क्योंकि जब एक तांत्रिक की आगोरी बहुत जादा मध्यपान करता है तो वो अपने इस्ट को और अपने साथ जो शक्तियां हैं उनको वो मध्य देता है अपने शरीर के माध्यम से आपने देखा होगा कि एक चीज होती है उसे खपर कहते है तंत्र वाले लोग खपर के बारे में जानते ही हैं खपर एक जहरीला नारियल होता है जो समुत्री नारियल होता है उसके दो टुपडे किये जाते हैं जो कि एक पात्र के रूप में आता है और इस पात्र को खपर कहते हैं तो सादू सन्यासी या फिर देवी देवता खपर का प्रयोग करते हैं माना ये गया था कि खपर का सबसे पहला प्रयोग महादेव जी ने किया था जब समुत्र मंधन हुआ था तो जो हलाहल निकला था देवताओं ने अमरित ले लिया और हलाहल महादेव के पास छोड़ गये उस हलाहल को महादेव जी ने जहरीली खपर में पिया था मा काली की भी अपने अगर तस्वीर देखी होगी तो मा काली भी हाथ में खपर रखती है और खपर में ही वो भोग लेती है कोई भी क्रिया खपर से ही होती है और हमारे भैरव जी तो है हाथ खपर भुजा खडग कमर बंदर लाल हो हाथ में खपर हो, भुजा में खडग हो, कमर बने लाल हो, तो वो हमारे भैरव जी है, तो भैरव हमारे इस्ट हैं, और जब हम मध्य पीते हैं, मध्य पान करते हैं, या भोग चढ़ाते हैं, तो उसका एक साधना होता है, आप तांतरिक बन गया और उसके विए अब दिन भा शराब पी रहो, तो फिर आप भी वैसे ही मरो, कि लिवर सिरोसे से जैसे और लोग मरते हैं, या फिर आप उस शक्ति को जागरित करो, देवताओं को उनका भोग दो, शक्तियों को उनका भोग दो, और तब उस मध्य का पान करो, तो वो प्रिशाद होता है, और वो तुमा अब्द्य साधना जैसा कुछ होता नहीं है, मैंने जो शुरुवात में खपर की बात कही, सिद्ध खपर होता है, या जो भी आप पात्र में खपर बहुत जादा मिलता नहीं है, तो जिस भी पात्र में आप भोग देते हैं, वो ही आपका खपर है, ठीक है, तो खपर का मंत्र होता है, खपर का मंत्र अगर आपने सिद्ध कर लिया, तो आप पे मद्य असर नहीं करेगा, तो शुरू करते हैं, करना क्या होता है, हम लोगों को, सबसे पहले एक त्रिभुज बनाएंगे हम, उस त्रिभुज में उपर की और ओम लिखेंगे, आपकी बायत और हम कू लिखेंगे, अपने दाएं और हम वंग लिखेंगे, और बीच में हम रिम लिखेंगे, सबसे बाया, त्रिभुज बनाया, उपर की और ओम लिखा, बीच में हरिम लिखा, बाईं और कू लिखा, और दाईं और वंग लिखा, ठीक है, अब जहां पे हर प्रिम लिखा है उसके उपर दीब जलाएं ठीक है, ओम के उपर तेल से तला हुआ उड़त रखें वंग के उपर दही रखें और कूंग के उपर गुर्ड रखें, बड़ा रखें, दही रखें, मध्य और मचली रखें ठीक है, यह आपका भरवियंत्र बन गया और इसके इसके बगल में आप खपर रख लें, ठीक है? अब जब आपने खपर रख लिया तो एक माला ले भैरब का कोई भी साधना अगर काले हकीक की माला से हो तो बहुत उत्तम होता है अगर काला हकीक ना होता है कि आज के रेट में मार्केट में बहुत ही उम्दा के समखे को शक हो की हकीक असली नहीं है तो हकीक के माला से ना करके जाप एक रुद्राक्ष की माला से करें ठीक है? तो आपको करना क्या है? जो मंत्र में उसको बताऊंगा ना आपको अभी उसको करके 41 दिनों तक ठीक है? 41 दिनों तक इस यंत्र के सामने आपको जपना है एक माला और अगर आपके पास खपर है या कोई विशेश पात्र है जिससे कि आप भोग देते हो तो उस खपर को धुने के पास रखते कर 41 देश तक आप उस पे इतर कस्तूरी इतर लगाना और धुना में हवन देते रहना अब आते हैं मंत्र पे मंत्र है बड़ा सरल मंत्र है चार लाइन का मंत्र है उसका आदेश यकाते हैं मंत्र है अपर के सामने में जापना है एक बच जब एक तालिस दिन पूरा हो जाता है आप उसका दशान सावन कर लेते हैं तो रोज आपको सुर्फ इतना करना है कि जब भी आप कारण ले अच्छा मैं शराब और कारण दोनों बोलता हूँ कारण हमारे भाषा में शराब को ही बोला गया है कारण उसको इसलिए बोलता है कुझकि जब आप मुद्रा में उसको अपने हथेली पर रखते हैं और जब पीते हैं तो तीन उगले और रहती है दो नीचे रहती हैं इसलिए शराब को मायान को कारन भी भोला गया है तंतरवन तो माया के तीनो जो गुन है उसको उठाता है कारन वह नहीं कि हम पी कर से कारण जो भगवदन को चड़ा और उसका प्रशाद को हम अर्ड़ों ने गरहन किया ठीक है? और वह माया के तीनो गुन ओठा है आप सिर्फ सात्विक गुन से साधना नहीं कर सकते तीनों गुन होने चाहिए तब साधना सफल होता है अच्छा, इत्ता करने के बाद रोज आपको क्या करना है जब भी आप कारण या शराब का पात्र हाथ में लो तो अपनी कानी उंगली को लेना उसमें डुवाना और तीन बार ओम श्रिंग फट स्वाहा करके जमीन पर छीटा मारना अगर आप पूरा मंत्र नहीं भी करोगे और सिर्फ ओम श्रिंग फट स्वाहा से तीन बार दे दोगे तो वो आपका भोग एकसेप्टेड होगा मैं अपने अगले वीडियो में अगूर और तंत्र के हिसाब से कुछ रक्षा विधी बताऊंगा कुछ रक्षा मंत्र बताऊंगा और कुछ बहुत सहज उपाज बताऊंगा रक्षा के जिससे की आप किसी भी तांत्रिक प्रहार से बचे रहें साथी मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और फैलाएं बहुती सीधी से रल भाशा में मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोगों तक अग्हूर की जानकारी रखू आप लोगों कर मुझसे बात करना है तो एक आप एक आप आता है एंडॉइड और आपल दोनों पे आस्क मी फॉर आप प्रस्पर झाल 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 झाल